झारखंड में कुछ ही समय बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में सभी दल तैयारियों में लगे हुए हैं। तो वहीं विधानसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। पूर्व विधायक और पार्टी के दिग्गज नेता ने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया है। साथ ही पार्टी पर गंभीर आरोप लगाया है। तो क्यों बीजेपी नेता ने पार्टी से दिया इस्तीफा? देखिए ये रिपोर्ट।
झारखंड से बीजेपी के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। झारखंड विधानसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी को राज्य में बड़ा झटका लगा है। पूर्व विधायक और पार्टी नेता कुणाल सारंगी ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। कुणाल सारंगी ने इस्तीफा देकर सबको चौंका दिया है। बता दें कि कुणाल ने उस वक्त इस्तीफा दिया जब प्रधानमंत्री रविवार को जमशेदपुर दौरे पर घाटशिला पहुँचे। कुणाल ने अपना इस्तीफा पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को सौंपा है। अपने इस्तीफे की वजह कुणाल ने पार्टी में खुद की उपेक्षा को बताया है। कुणाल सारंगी ने बाबूलाल मरांडी को लिखे पत्र में पार्टी की नीतियाँ और सिद्धांतों पर कई तरह के सवाल उठाए हैं। कुणाल ने अपने इस्तीफे में लिखा कि वो बीजेपी में रहकर अपने उन उद्देश्यों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं जिसके लिए वो राजनीति में आए हैं। सिंहभूम के लोगों की समस्याओं को वो दूर करने में अपनी भूमिका नहीं निभा पा रहे हैं। पिछले कई महीने से उन्होंने पूर्वी सिंहभूम ज़िले की बुनियादी समस्याओं से जुड़े विषयों और संगठन से जुड़े विषयों को पार्टी नेतृत्व तक पहुँचाया, परंतु पार्टी उदासीन ही रही। कुणाल ने अपने इस्तीफे में यह भी लिखा है कि प्रवक्ता पद से इस्तीफा दिया था तब यह लगा था कि पार्टी उनकी बातों पर संज्ञान लेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 2024 के विधानसभा चुनाव से पहले कुणाल ने बीजेपी को बाय बाय कर दिया है। विधानसभा चुनाव में यह बीजेपी के लिए बड़ा नुकसान साबित हो सकता है। कुणाल के इस्तीफे के बाद से ये अटकलें तेज हो गई हैं कि उनकी झारखंड मुक्ति मोर्चा में घर वापसी हो सकती है, जिसके बाद से जेएमएम और ज़्यादा मज़बूत होता नज़र आएगा। DB Live की रिपोर्ट।